सब्सक्राइब दोस्तों मैं डप्टर गुर्पिर सिंग बावर रसी हूं बसी पढ़ना तों मेडिकल स्पेशलिस्ट अज तटे फेर रूबरू होन जा रहे हैं जिम्हें के अग्गे भी आपां कई सारियां वीडियो शेयर किती हैं जिस फुच किया अपां सिंपल डिजीज बाव डेस्कस किते हैं अज भी आपां एक सिंपल डेके ज्रिजीज जिनंग़ अपास ठाइरड डिजीज क्यन्य वह ब़ीडिसक्राँब किंह कियुक्च ठाइरड डीजीज एक बहुत ही कॉमन डजीज है जड़ी कि साड़ी रूटीन दी ओपेडीज विछ बहुत तरी पेशंट्स डेली पेशंट्स आंदेने हैं बद उसे अपने भी क्या सकतना है कि साड़े कुल डेली कोई ने कोई एक दानमा पेशंट थायरोड दे डाग्नोस होंदा है ते कही वरी एक डाग्नोसिस काफी लबे सम्वे तक नहीं हो पांदा जिस करन के पेशंट्स नो कई तकलिफां जयलिया पहन दियाने वो दे डाग्नोसिस करन विछ ही काफी टेम लग जानता है को अउम पा shaping देबारे कुछ हच करनके थायरोड डीजीज़ बरे थैरोड अपने एक गलें होंदा है जोकी अपने गले विच स्थित्थ होंदा है कर यह लोप सुर्दियाने ते एक बहुत छोटा या ग्लाइड हुंदा है पर एक बहुत ही इंपोर्टेंट और्गन मनें जाना है इसे बहुत ही वाइटल रूर प्ले करता है अपने डिली लाइफ वीच थारट ग्लाइड चुम दिज़ेटे काम अप मन्द के चलिये जो साधी मेडिकल स्ट्राइजिस दस्तियां कि इन्हें BMR, basal metabolic rate, कंट्रोल करना है होर कई important parameters, pulse और होर काफी जन्व ये कंट्रोल करता है तो अपने को दो तरहांते थारट होसका दे हैं जिदे विच थारट जाला कम करता है उन्हों से hyperthyroidism करने हैं जन्यों कि कुछ लोग की सोके वाला थारट करने हैं क्यों देश्पाइड के पेशेंट नॉर्मल खान तो बाद भी पेशेंट दा वेट करदा ही जान्दा है इस हर के लोग को इस नूर नेटिव लैंगवेज विच सोके वाला थारट करने हैं दूसरा थारट है आपने को हाइपो थारटिसम जिस मुटापे विच के वेट गीन दर कि दूसरे महतना थारट है अप पांचल इस बरिकाल करांगे ज्यादा का मनें ऐस Łबीग करने तो प्यू डियू परिस का कुणे एक तो जो हाईetus और इजिसके आडब कम करता है तारब जित्वें बनता है थाले इंट थैडिख हार्मूस काट होंदा है सब्सक्राइब काट होनल कई तरह दे साइन संप्टम्स अपने बॉड़ीच आयां देए पिशन देए जो किसानु जित्थों से क्या सिग्यास लगानिया आसी एनलाइज कर देंगे इस पिशन में थायराइड डिजीज हो सकती है यह हाइप थायराइडिजम फीमेल्स ज्यादा कोमन अन इस लिए ज्यादा कोमन है यंग फीमेल्स ज्यादा कॉमन है पाकी ए रेपोड़र्टिव एज़व ज्यादा कोमन पाया है जो साटेकुल कुछ साइन्स सिंटम बड़े कौमन साइन्स सिंटम में चस्ति लाके पिश्ट साडेकुल आंदा कही लेड़ीस आंदे हैं कि सर मेरा वेड गिन हो यह आंदा है मैं काफी कोशिश करने बावजूद भी मेरा वेड केंट्रोल नहीं हो रहा है ते टेस्ट करने के पितला दा कि उपिशन नूँ हाइपो थारीड हार्मन कट सेक्रीट हो रहे है टीके सेच वांचन्द है फिर कही वरी पिशने के टॉट समन बहुत ज्यादा सुष्टी पहन दी है नीद भी आ जान दी कि वरी बैठे-बैठे ता एक सुस्ती दा कारण भी है एदे विच स्किन काफी ड्राई हो जान दी है कोर्स ड्राई स्किन हो जान दी है नंबर चार एदे विच मेंस्ट्री इर्रेगलर्टी आ जान दी है बलो पिरिट्स विच इर्रेगलर के वरी दो दो मेने पिरिट्स मिस हो जान देने तो इस सारे साइंस सिम्टम इस हाइपोथायरडिजेज दिजीज बूता है कि पिशिह नने की परेसिर तेस्ट पर दूंसी सब्स्सक्राइब ते शक पहनदा है कि हो सब्धा है इस पिशन नो थारट डिजीजी होगे ते बहुत और देखा मेंचे आया है कि ए डाइग्नोस्ट अंडाइग्नोस्ट चलिया हन्दा है कही कही मिने साल कही में जड़को पिशन्स एन्ने ज़ादा उस सिंप्टम से लेड स्टेज पहुंदे ने तो एक पिशन्स सिंप्टम पुच्छों तर कह रहे है तो छे मेने साल तो हो गया इस सुष्टी नो वद्धी जा रही है वद्धी जा रही है वीट वद्धा जा रहे है सो जन्ना आपन जल्दी अर्ली डियाग्नोस करांगे उन्हीं जल्दी ट्रीप्मेट होएगा ते इसे मेजॉर्टी की 99 तुला के 100% पिशिंट से इन थायरण ने ठीक हो जान देने पर एक एस चेह है के थायरण देडी टैबलेट से ही हैं एक काफी लंबे समय बास चल दियाने बहुत वरे समय लोग की कुश्टन कर देने भी जोट सब गोली के दिब बांद भी हो जाएग कि सारी उमर लेनी परनी है यह पेशिंट टो पेशिंट फेरी करता है पर मजॉर्टी ऑफ किसे काफी लंबे साला तक लाइफ लॉंग भी चलती है ते कुछ पेशिंट्स जदों कुछ ठीक हो जान देने फिर अपने अपी मेडिसन चट देने चे मिने बाद फिर टेस्ट आ पर छे मिने बाद दोबार टेस्ट करांदा यह डॉक्टर दे क्यांते करांदेने फेर लेवल से बड़े वधे होंदेने टीके सच दि तुस्त एक करती करने जित उसी कंट्रोल नो किसे डोज नल एक लेवल तर देट फिक्स हो चुक्या है तो तुसी ओस लेवल नूँ उस जरूर कराने चाहिए बखे बहुत और यह दिख्ञा गया कि जिसना के इस चे मेटाबोलिक डिजीज है इस इस अ कोलेस्टरोल बहुत वच्छन दे बहुत कि नियुक्त तर थायरे डिजीज होंदी है ना लोन दा है पर लिपिडियमिया क्लेस्टरोल बढ़ बढ़ जनता ह इस अ कि पिशन बहुत खा रहा कि वह मकंग खा रहा बट मैटाबोलिक डिजीज करके ही पिशन दा कोलेस्टरोल ट्राइजिए बहुत वच्छन दे तो वी और शितवत तिया रखना पेंदे इससे करके एक थायरेट जिस पंदे डिजीज होई वह दा कोलेस्टरोल बढ़ तो लेटर ओन लाइफ विच अन्हों हार्ट डिजीज होंदे वी चांस्वाज जन्द ने है तो थायरेट नों कंट्रोल अखना बहुत जरूरी है तो मैं इथे ही डोईस करांगा जीतनों क्या स्वेस्टरान सेम्टम्स हागेने वेट गेन है एक्सेसिव कुछ सवाल आरे ने सुष्टी ज्यादा पेंदी आए पीरेट कोई एगिलरटी आँडी आँज या पीरेट सेंदमें नहीं आँदे स्किंच कोई कोर्शनेस या स्किंच ड्राइब संदिया तो अपने डॉक्ट्टेर मिलो कि मिलें जारत चारो तो एक दो जाने बहुत सुखी है बिसि तो बहुत लबाच रहा है एक टेबलेट लेनी होंदी है प्रेफरेबली खाली पेठी एदा एफेक्ट आंदा है तो यह उड़ते साहर तुसी एटेबलेट लाओ तो तो विदिन थ्री वीक्स एदा एफेक्ट आना शुरू हो जानदा है तो पेशिंट आपने अपने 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 सारे कम बड़े फुर्तिली त्रीके ना कर लाना तो मैंने होना जो पहला मैं फील करता से नहीं होता तो इस आदमों मैं आसे सब्सक्राइब करांगा कि यह आपक बड़ी सेंपल डिजीज है इसली डियाग्रोस हो एंदी है इसली सेंपल टेस्क ने लाब बेच ते एदा ट्रीटमेंट भी बहुत सेंपल एक ते बड़ी सर्फ लानी है तो मैं सबनों एही अपील करांगा कि यह किसनों साइन सेंप्रम को यह स्ना देवों तो डॉक्टरों बिलके उसला ना टेस्क राओ ते अकॉर्डिंग जो डॉक्टर चड़ा आपकर स्काइब करता है तरह नों सुझास करता है तुसी उन्ही दोस दी उन्ही मात्रा दी बोली तुसी खाओ ते बड़े सिंपल तुसी लाइफ रहा सकते हो एक बहुत कॉमन डिजीज है एवन जी जो के एवरी थर्ड तीसरे लेडिजनों एडिजीज है है इपोचार देजीज को एक प्राणव झाल